आप अपनी मेहनत की कमाई का पैसा खर्च करके दो कैमरे, तीन कैमरे, चार कैमरे वाला फ़ोन लाते हो और आप हमेशा यूज एक ही कैमरा करते हो, तो क्या फ़ायदा। अगर आपने पैसा खर्च किया है, आपने जानबूझकर चार कैमरे वाला फ़ोन लिया है, तीन कैमरे वाला फ़ोन लिया है या दो कैमरे वाला फ़ोन लिया है और आप उसको यूज नहीं कर पा रहे, तो आज मैं आपको इस वीडियो में ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे अगर आपने दो कैमरे वाला फ़ोन लिया है तो दो कैमरे कैसे काम करते हैं, अगर आपने तीन कैमरे वाला फ़ोन लिया है तो तीन कैमरे कैसे काम करते हैं, और आपने अगर चार कैमरे वाला फ़ोन लिया है तो वो चार कैमरे कैसे काम करते हैं। इन कैमरों को चलाने का अलग-अलग तरीका होता है। आप सोचते होंगे कि मैं एक ही कैमरा चलाता हूँ, ये चारों का काम अलग-अलग होगा, ये उस एक ही कैमरे को चलाने से आ जाता है। लेकिन इन चार कैमरों का अलग-अलग काम होता है और इन चार कैमरों को अलग-अलग जगह पे यूज किया जाता है। और आजकल के जो फ़ोन आ रहे हैं ना, मैं आपको सच बता रहा हूँ, ये DSLR से कम नहीं है। अगर आपको अपने फ़ोन में ये जो सारे कैमरे हैं इनको यूज करना आ गया तो आपको आगे चल के DSLR की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। आप अपने फ़ोन से ही DSLR जैसा बिल्कुल परफेक्ट, जैसे कैमरे वाले होते हैं ना जो कैमरे से फ़ोटो खींचते हैं, बिल्कुल सेम ऐसी परफेक्ट फ़ोटो अपने फ़ोन से खींच सकते हो। तो आज मैं आपको ये तरीके बताता हूँ कि कैसे कैसे आपको अपने फ़ोन के चारों कैमरे या तीन कैमरे या दो कैमरे यूज करने हैं। तो फ्रेंड्स, मैं हूं योगेश भारद्वाज और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel my easy knowledge. जब भी हम अपने फ़ोन का कैमरा चालू करते हैं तो हमारे फ़ोन का एक ही कैमरा चालू होता है जो मेन कैमरा होता है, लेकिन बाकी के तीन कैमरे बंद होते हैं उस टाइम पे। तो वो बाकी के तीन कैमरे कैसे काम करेंगे वो आज हम इस वीडियो में आगे जानेंगे। तो इस वीडियो में उन तीन कैमरों के बारे में जानने से पहले वो तीन कैमरे कैसे कैसे चलाए जाते हैं, कैसे काम करते हैं, उससे पहले हम पहले इन चारों कैमरों के नाम जान लेते हैं। ये चार कैमरे जो फ़ोन में दिए होते हैं, इन चारों कैमरों के नाम क्या हैं। वैसे तो नाम से क्या लेना, मेरा काम देखो यारो, मजाक कर रहा हूँ, क्योंकि इनके नाम में ही इनका राज छुपा हुआ है। इनके नाम से ही आपको क्लियर हो जाएगा कि ये कैमरे क्या-क्या काम करते हैं, उस हिसाब से आपको चलाने में भी आसानी होगी। सबसे नंबर वन पे जो कैमरा होता है वो होता है हमारा मेन कैमरा, जो भी फ़ोन में लिखा आता है चौंसठ मेगापिक्सल, बत्तीस मेगापिक्सल, पचास मेगापिक्सल, बारह मेगापिक्सल, तेरह मेगापिक्सल, जितने भी मेगापिक्सल का होता है, मेन जो मेन कैमरा होता है वही हमको फ़ोन के रिव्यू में भी दिखाया जाता है। तो ज़्यादातर हम उसी कैमरे का यूज करते हैं जो सबसे पहला कैमरा होता है मेन कैमरा। उसके बाद जो हमारा दूसरे नंबर का कैमरा आता है जिसे बोलते हैं हम डेप्थ सेंसर। अब ये डेप्थ सेंसर क्या है? डेप्थ सेंसर बहुत सारे लोग तो इसके बारे में जानते होंगे और डेप्थ सेंसर के बारे में बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन वो अनजाने में भी इसका यूज कर लेते हैं। तो डेप्थ सेंसर होता क्या है? डेप्थ सेंसर होता है वैसी वाली फ़ोटो खींचने के लिए।
वैसी वाली फ़ोटो का मतलब जिनमें पीछे का बैकग्राउंड ब्लर हो जाता है, यानी धुंधला हो जाता है, जिसको कुछ लोग पोर्ट्रेट मोड के नाम से भी जानते हैं। तो उस कंडीशन में हमारा डेप्थ सेंसर और मेन कैमरा ये दोनों मिलके काम करते हैं। ये कैसे काम करते हैं? जब भी हम किसी का फ़ोटो खींच रहे हैं तो जब हम फ़ोटो खींचते हैं तो जो मेन कैमरा है वो उस व्यक्ति को, उस ऑब्जेक्ट को, उस पर्सन को डिटेक्ट करता है, उसको फोकस करता है। लेकिन वहीं पे हमारा डेप्थ सेंसर हमारे पीछे का जो बैकग्राउंड है, पीछे का जो एरिया है, उसको ब्लर करने का काम करता है, वो उसको स्कैन करता है। इससे क्या होता है, हमारा जो फोटो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, एक पीछे का बैकग्राउंड, एक वो ऑब्जेक्ट यानी वो व्यक्ति, वो पर्सन, वो चीज़ जिसको हम फोकस करके जिसका फ़ोटो खींच रहे हैं। जिससे क्या होता है, हमको पीछे का जो बैकग्राउंड है उसको ब्लर करने में आसानी होती है। आपने देखा होगा बहुत सारे मोबाइल्स में फ़ोटो खींचने के बाद भी ब्लर को हम एडजस्ट कर सकते हैं, उससे घटा बढ़ा सकते हैं। तो यही काम होता है हमारे डेप्थ सेंसर का। तो इस टाइप की फ़ोटो आप कैसे खींच सकते हो, ये जो पोर्ट्रेट वाली है, तो सिंपल आपको कुछ नहीं करना, अपने फ़ोन का कैमरा खोलना है, मेन कैमरा, उसमें आप साइड में खिसकाओगे तो आपको इस प्रकार से दिख जाएगा पोर्ट्रेट मोड, पोर्ट्रेट लिखा हुआ। तो आप जब इस पर खिसका दोगे तो सिंपल सी यहाँ से आप पीछे का ब्लर घटा बढ़ा भी सकते हो, या फिर आप पहले फ़ोटो खींच लो उसके बाद भी इसको घटाया बढ़ाया जा सकता है, जो ये पोर्ट्रेट वाला मोड है। और ये जो पोर्ट्रेट वाला मोड है ये हर फ़ोन में अलग-अलग तरीके से हो सकता है। मैं यहाँ स्क्रीन पे सारे फ़ोन्स की सेटिंग डाल दूंगा कि किस टाइप से किस फ़ोन में किस नाम से ये ऑप्शन दिखाएगा पोर्ट्रेट वाला, ठीक है। अब नंबर तीसरा है हमारा वाइड एंगल कैमरा। अब जैसा कि वाइड एंगल, वाइड से ही हमको पता चलेगा, वाइड मतलब बड़ा एरिया, वाइड मतलब चौड़ा एरिया, मतलब कि जब भी हम अपनी फैमिली की, परिवार की ग्रुप फोटो लेते हैं या फिर वीडियो बनाते हैं तो नॉर्मल कैमरे से अगर हम मेन कैमरे से अपना फ़ोटो खींचेंगे ग्रुप फैमिली का तो उसमें सब लोग नहीं आ पाते। तो उस कंडीशन में हम वाइड एंगल कैमरे का यूज करते हैं। तो वाइड एंगल कैमरे का यूज हमको किस प्रकार से करना है कि आप ना एक काम करना, अपने कैमरे के पीछे उंगली रख रख के देखते जाना और उससे आपको पता चलता रहेगा आपका कौन सा कैमरा काम कर रहा है। जब मेन कैमरा काम कर रहा था तो उस पर आप उंगली रखना, आपको पता चल जाएगा इस टाइम पे ये कैमरा काम कर रहा था, बाकी सारे कैमरे काम नहीं कर रहे थे। लेकिन वाइड एंगल कैमरा आप चलाओगे तो ये वाला काम नहीं करेगा, आपको दूसरा कैमरा काम करेगा। आप उंगली रख के देखना उस कैमरे पे, उससे आपको पता चल जाएगा कि वो अब ये वाला कैमरा काम कर रहा है। और वाइड एंगल कैमरा करने के लिए हर फ़ोन में अलग-अलग तरीके होते हैं। वाइड एंगल के लिए किसी किसी में ये वाले फीचर होते हैं कि एक आपको इस टाइप का ये पेड़ सा दिखाई देगा, फिर आपको ये दो पेड़ से दिखाई देंगे। जैसे ही आप दो पेड़ से पे कर दोगे तो वो वाइड एंगल दिखा देगा, ठीक है। सैमसंग के फ़ोन में क्या होता है कि आप जूम को बिल्कुल इन कर दो, जैसे जूम बढ़ाते हैं ना, ऐसे जूम को बिल्कुल ख़त्म कर दो तो आपका वाइड एंगल वाला कैमरा शुरू हो जाएगा। ऐसे हर फ़ोन में अलग-अलग तरीके होते हैं। यहाँ मैं स्क्रीन पे सबके फ़ोन में किस हिसाब से किस ऑप्शन में ये वाइड एंगल वाला कैमरा खुलेगा वो मैं यहाँ स्क्रीन पे डाल दूंगा, आप चेक कर लेना। इसके बाद आप वाइड एंगल से फ़र्क देखना कि इस टाइम पे फ़ोटो इस हिसाब से बस इतना सा आ रहा है, वीडियो इत हिसाब से बस इतनी सी आ रही है, इतने ही लोगों को कैप्चर कर पा रहा है, इतने ही एरिया को कैप्चर कर पा रहा है। पर जैसे ही आपने वाइड एंगल चालू किया तो वाइड एरिया आपके कैमरे में कैप्चर हो पा। अब नंबर फोर्थ पे हमारा आता है मैक्रो कैमरा। आपने मैक्रो कैमरा के बारे में शायद सुना हो या ना सुना हो, पर आपको सच बताऊं ये बहुत काम का कैमरा है। जब भी आप किस अपने फ़ोन से फ़ोटो खींचोगे और कोई छोटी सी चीज़ है, आप उसको कितना भी जूम कर लेना, उसकी फ़ोटो इतने अच्छे से इतनी क्लियरिटी से कैप्चर नहीं हो पाएगी। लेकिन जब आप मैक्रो कैमरा का यूज़ करोगे तो बहुत छोटी से छोटी चीज़ का भी एक क्लियरिटी से बड़ा दिखा के, जैसे किसी मक्खी का फ़ोटो खींचोगे ना, मक्खी का फ़ोटो उस मैक्रो कैमरे से, तो वो तुम्हें हाथी दिखाई देगी इतनी बड़ी, और उसकी एक एक चीज़ में क्लियरिटी दिखाई देगी। ऐसे ही आप फूल का फ़ोटो खींचोगे, वो छोटे वाले फूल होते हैं, कोई भी जो छोटी चीज़ है उसका फ़ोटो जब आप मैक्रो कैमरे को ऑन करके खींचोगे तो सच बता रहा हूँ इतनी लाजवाब फ़ोटो आएगी उसकी, आपको लगेगा ये इतना छोटा फूल नहीं, ये बड़ा फूल है, और बहुत क्लियरिटी से उसकी क्लियरिटी बहुत अच्छी होगी। तो इस कैमरे को आपको यूज कैसे करना, इसका भी उंगली से ढक के देख लेना, ये अलग कैमरा काम करता है। तो हर फ़ोन में मैक्रो के नाम से इस कैमरे का नाम ही दे रखा हर फ़ोन में मैक्रो नाम से। सेटिंग में खोलना मैक्रो नाम से दिख जाएगा, सैमसंग में भी होता है, सब में होता है। और किस फ़ोन में किस हिसाब से किस जगह पे मिलेगा, यहाँ मैं स्क्रीनशॉट पे बता दूंगा कंपनी का नाम और उसकी सेटिंग में किस हिसाब से है, वो आप ढूंढ लेना, निकाल लेना। मैक्रो का नाम से होना चाहिए। मैक्रो के लिए आपको क्या करना है ये बात ध्यान रखना कि कैमरे को ना बिल्कुल पास में ले जाके, एक उसकी डिस्टेंस होती है, इतनी ही डिस्टेंस पे ले जाके जब फ़ोटो खींचना होता है, बड़ी टॉप की फ़ोटो आएगी, आप खींच के देख। तो आज आपको अपने फ़ोन के दो, तीन या चार कैमरों के बारे में यूज करने के बारे में पता चल गया होगा। अब दोस्तों आपने चार कैमरे का फ़ोन खरीदा या तीन कैमरे का फ़ोन खरीदा, आपने जितना पैसा डाला है आप उस फ़ोन से उतना ही पैसा वसूल भी कर लोगे अच्छी अच्छी फ़ोटो खींच के। तो जानकारी अच्छी लगी होगी, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।